नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम समकालीन दक्षिण एशिया वाले चैप्टर के N.C.E.R.T के क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, देशों की पहचान करें, यानी कि हमने जो चैप्टर में पढ़ा था कि दक्षिण एशिया में जो जो देश आते हैं, जिसमें कि भारत है, पाकिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, मालदीव है, इन देशों में जो जो प्रॉब्लम थी हमने सारी पढ़ रखी हैं वो, ठीक है। तो उन्हीं में से कुछ क्वेश्चन हमसे पूछे जा रहे हैं, तो हमें पहचानना है कि कौन सी प्रॉब्लम या कौन सी चीज़ किस देश से रिलेटेड है। पहला पॉइंट, राजतंत्र लोकतंत्र समर्थक समूहों और अतिवादियों के बीच संघर्ष के कारण राजनीतिक अस्थिरता का वातावरण रहा। यानी कि वहाँ पे राजतंत्र के सपोर्टर भी कुछ लोग थे और लोकतंत्र के सपोर्टर भी कुछ लोग थे। याद करो कौन सा देश है ये, मैंने पूरी वीडियो बनाई थी इसके ऊपर। दूसरा पॉइंट, चारों तरफ भूमि से घिरा हुआ है। अब सोचो आप कौन सा देश घिरा हुआ है। भारत घिरा हुआ है? नहीं, नीचे समुंदर लगता है। पाकिस्तान के नीचे भी समुंदर लगता है, ठीक है। उसके बाद आप देखो इधर बांग्लादेश के नीचे भी समुंदर लगता है, श्रीलंका तो पूरा ही समुंदर के बीच में आइलैंड है श्रीलंका तो, मालदीव भी एक आइलैंड है। तो अब कौन से दो बचे, आप खुद सोचो कौन से दो बचे हैं दक्षिण एशिया के देश, अभी कमेंट में बताओ मेरे को आप। तीसरा पॉइंट, दक्षिण एशिया का वह देश जिसने सबसे पहले अपनी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया, यानी कि सबसे पहले प्राइवेटाइजेशन को अपनाया, ठीक है। इन तीनों क्वेश्चन के आंसर आप अभी बताओ। तो देखो पहले क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऐसा देश जहाँ पे राजतंत्र और लोकतंत्र को लेकर विवाद हुआ है, तो वो नेपाल है। वहाँ पे बहुत समय तक राजतंत्र भी रहा, फिर वहाँ के लोगों ने आंदोलन किया और वहाँ पे लोकतंत्र स्थापित किया। तो पहले का आंसर होगा नेपाल। दूसरा, चारों तरफ भूमि से घिरा है, इसका आंसर भी क्या है, नेपाल है। नेपाल को आप ज्योग्राफिकली देखो, वो ऊपर तो हिमालय लगता है, नीचे उसके भारत लगता है, ठीक है। तो वो उसमें कहीं पर भी समुंदर या पानी आपको नहीं दिखेगा, वो चारों तरफ से ज़मीन से घिरा हुआ है, ठीक है। तो इसका दूसरे का आंसर भी क्या है, वो है नेपाल। तीसरा पॉइंट वो है ऐसा देश जिसने सबसे पहले उदारीकरण किया, तो इसका आंसर है श्रीलंका। श्रीलंका वो देश है जिसने सबसे पहले प्राइवेटाइजेशन को या उदारीकरण की नीति को अपनाया था। अब देखो आप घ पॉइंट, सेना और लोकतंत्र समर्थक समूहों के बीच संघर्ष में सेना ने लोकतंत्र के ऊपर बाजी मारी। यानी ऐसा कौन सा देश है जहां पे सेना और लोकतंत्र को लेकर आंदोलन भी हुए हैं, पर लास्ट में अधिकतर जो प्रभाव रहा वो सेना का रहा। तो हम सभी को पता है सबसे ज़्यादा सैनिक शासन किस देश में रहा है दक्षिण एशिया के, पाकिस्तान में। तो घ का आंसर होगा पाकिस्तान। वहाँ पे बहुत बार लोकतंत्र वाली सरकारों को हटाकर सैनिक रूल स्थापित हुआ है। उसके बाद अगला पॉइंट, दक्षिण एशिया के केंद्र में अवस्थित है, यानी दक्षिण एशिया के बिल्कुल बीच में है। इन देशों की सीमाएं दक्षिण एशिया के अधिकांश देशों से मिलती हैं। तो ऐसा कौन सा देश है जो बिल्कुल बीच में है और जितने भी ये देश हैं सबसे ज़्यादा सीमाएं उसी देश की लगती हैं? तो हम सबको पता है हमारा देश है भारत। भारत बिल्कुल सेंटर में पड़ता है और इधर पाकिस्तान भी उसको लगता है, नेपाल भी, भूटान भी, सारे देशों से उसके बॉर्डर टच होते हैं जितने भी दक्षिण एशिया के देश हैं। तो अधिकांश देशों से भारत का बॉर्डर टच होता है, ठीक है। तो बिल्कुल केंद्र में कौन सा देश है, भारत है। तो डै का आंसर हुआ भारत। उसके बाद अगला है चे, पहले इस द्वीप में शासन की बागडोर सुल्तान के हाथ में थी, अब यह एक गणतंत्र है। ठीक है, ऐसे ही करके आपका मैप भी आ जाता है। अगर आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर लोगे तो मैप में भी ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। आपको दक्षिण एशिया का मैप दे रखा होगा और ऐसी ही लाइनें लिखी होंगी और उन्हीं में से क्वेश्चन पूछ रखे होंगे। तो ये डायरेक्ट जो क्वेश्चन अभी है ये मैंने मैप में भी देखे हैं, बिल्कुल मैप में भी यही क्वेश्चन आपके पूछ रखे थे। ठीक है, तो ऐसा देश बताओ अब जिसमें सुल्तान के राज चलता था पहले, पर अब वहाँ पे क्या है, डेमोक्रेसी है। तो इसका आंसर होगा मालदीव। पहले यहाँ पे सुल्तान का राज चलता था, ये एक सल्तनत थी। अब है अगला पॉइंट, ग्रामीण क्षेत्र में छोटी बचत और सहकारी ऋण की व्यवस्था के कारण इस देश को गरीबी कम करने में मदद मिली है। तो जो गांव के लेवल पे जो बचत हुई है, सहकारी जो इसे टैक्स लोन वगैरह मिले हैं, उसके कारण इस देश की गरीबी दूर हुई है। तो इसका आंसर है बांग्लादेश। बांग्लादेश को सहकारी ऋण वगैरह मिले हैं। अगला पॉइंट है, एक हिमालयी देश जहां संवैधानिक राजतंत्र रहा, यह देश भी हर तरफ से भूमि से घिरा है। वही बात है कि ऐसा देश बताओ जहाँ पे आज भी क्या है, वो है लोकतंत्र नहीं बन पाया है, वहाँ पे आज भी राजा का शासन है। तो हमें पता है दो देश ऐसे हैं, एक तो है नेपाल जो कि चारों तरफ से भूमि से घिरा है, और दूसरा है भूटान जो कि चारों तरफ से भूमि से घिरा है। दोनों के दोनों में समुद्र वगैरह नहीं लगते। तो पहले तो हमने सिर्फ ये पूछा था कि कौन सा भूमि से घिरा, तो उसका आंसर था नेपाल। अब साथ में एक बात इन्होंने ऐड कर दी, जहाँ पे संवैधानिक राजतंत्र है, आज तक की बात कर रहे हैं, नेपाल में भी था पर वो 2006 के बाद नहीं रहा, वहाँ पे अब डेमोक्रेसी है। तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा भूटान। एक हिमालयी देश है ये, यानी हिमालय में पहाड़ों में लगता है ये, और यहाँ पे आज क्या है, राजतंत्र है, संवैधानिक राजतंत्र है। ठीक है, और ये देश भी चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ है। तो दो ऐसे देश हैं जहाँ पे क्या है, भूमि जो है उसी से घिरे हुए हैं, वो समुंदर नहीं लगता, नेपाल और भूटान। सेकंड क्वेश्चन, दक्षिण एशिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, यानी गलत पॉइंट बताना है हमें। दक्षिण एशिया में सिर्फ एक तरह की राजनीतिक प्रणाली चलती है, ये पॉइंट गलत है, क्योंकि हमें अभी अभी पढ़ा है कि भारत में तो लोकतंत्र है, पाकिस्तान में भी लोकतंत्र है, पर वहाँ पे कभी सैनिक कब्जा हो जाता है, कभी कुछ। बांग्लादेश में भी ऐसा ही सिस्टम है, ठीक है। उसके अलावा भूटान में भी क्या है, राजतंत्र चल रहा है। नेपाल में भी बहुत लंबे समय तक क्या चला, संवैधानिक राजतंत्र चला। तो क्या सभी की राजनीतिक प्रणाली एक जैसी है? नहीं है। पहले पॉइंट में लिखा हुआ था एक जैसी है, पर इसका आंसर है नहीं है, क्योंकि अलग-अलग तरीके की शासन प्रणाली है सभी देशों में। ठीक, तो पहला पॉइंट ही जो है वो गलत हो गया इसमें, तो यही इसका आंसर है। बाकी पॉइंट देख लेते हैं एक बार। भारत और बांग्लादेश ने नदी जल की हिस्सेदारी के बारे में समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, किए हैं, सही है ये पॉइंट, तो गलत थोड़ी है ये। अगला है, साफ्टा पर हस्ताक्षर इस्लामाबाद के बारहवें सार्क सम्मेलन में हुए। ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है कि जो साफ्टा है उस पर इस्लामाबाद में हुए थे जब बारहवीं मीटिंग चल रही थी दक्षिण एशिया की या सार्क की।
उसके बाद घ पॉइंट है, दक्षिण एशिया की राजनीति में चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हम सभी को पता है चाइना और अमेरिका हमारे और पाकिस्तान के रिलेशन में भी बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। तो ये पॉइंट भी बिल्कुल ठीक है। तो गलत बताना था, तो पहला गलत है क्योंकि इसमें लिखा है कि सबकी प्रणाली एक जैसी है, पर एक जैसी नहीं है, सबकी अलग अलग है। कहीं पे लोकतंत्र है, कहीं पे राजतंत्र है, कहीं पे सेना का शासन हो जाता है। ठीक है, अब है थर्ड क्वेश्चन, पाकिस्तान के लोकतंत्रीकरण में कौन कौन सी कठिनाइयाँ हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आपसे पूछा गया है। मैंने जो चैप्टर वाले वीडियो कराई थी उसमें मैंने आपको छः पॉइंट लिखवाए थे, उन्हीं पॉइंट को आप अच्छे से लिख लो। ये क्वेश्चन आपसे बार बार पूछा जाता है कि पाकिस्तान में लोकतंत्र क्यों नहीं बन पा रहा या क्या कठिनाइयाँ हैं, तो वहाँ से आप वो पॉइंट नोट डाउन कर लो और उन्हीं को एक्सप्लेन कर दो। अब इसमें क्या लिखा है देखो, पाकिस्तान में सैनिक हस्तक्षेप यानी कि सेना का इंटरफेयर रहता है, कट्टरतावाद यानी कि लोग धर्म में ज़्यादा विश्वास रखते हैं, आतंकवाद, धर्मगुरु और भूस्वामी अभिजनों के सामाजिक प्रभाव ने लोकतंत्र के मार्ग में कठिनाइयाँ पैदा की हैं। यानी कि आतंकवाद ने, वहाँ के धर्म गुरुओं ने और जो बड़े-बड़े पैसे वाले लोग हैं वहाँ के, उन लोगों ने क्या कर रखा है, लोकतंत्र वो बनने नहीं देना चाहते, क्योंकि वहाँ पे क्या है, आतंकवाद फैला हुआ है। अगर लोकतंत्र होगा तो अच्छे काम होंगे, उनके जो चल रहे हैं बिजनेस है वो ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है, तो उनको नुकसान होगा, इसीलिए वहाँ पे लोकतंत्र को स्थापित नहीं होने देना चाहते। पाकिस्तान में विशेषकर सैनिक तानाशाही ने लोकतंत्र के मार्ग में सर्वाधिक रुकावटें पैदा की हैं। सबसे मेन रीज़न क्या है, सैनिकों की तानाशाही, जो वहाँ पे सेना रूल कर लेती है बार बार, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है लोकतंत्र के आगे, यानी डेमोक्रेसी के आगे। पाकिस्तान और भारत के कड़वाहट भरे संबंधों की आड़ में पाकिस्तानी सेना ने सदैव पाकिस्तान में अपना दबदबा बनाए रखा तथा किसी भी निर्वाचित सरकार को ठीक ढंग से काम करने नहीं दिया। तो जो भारत पाकिस्तान के युद्ध हुए हैं तो उसकी आड़ में बार बार सेना क्या कर देती है, वहाँ पे अपना रूल स्थापित कर लेती है, जिसकी वजह से वहाँ पे कभी भी उन्होंने लोकतंत्र को स्थापित नहीं होने दिया है। पाकिस्तान में आतंकवाद ज़्यादा है, ठीक है, माहौल ठीक नहीं रहता, इसीलिए वहाँ के लोग सेना पर ज़्यादा भरोसा रखते हैं। तो यही लिखा हुआ है कि सेना है सबसे बड़ी रुकावट वहाँ पे लोकतंत्र स्थापित ना होने में। अब है हमारा अगला क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में हमें बताना है कि नेपाल में लोकतंत्र क्यों नहीं स्थापित हो पाया, क्या-क्या प्रॉब्लम रही नेपाल में। तो देखो, अब सबसे पहले नेपाल में समय-समय पर लोकतंत्र के मार्ग में कठिनाइयाँ आती रही हैं। 2002 में नेपाल के राजा ज्ञानेंद्र ने प्रतिनिधि सभा को भंग करके शासन की बागडोर अपने हाथ में ले ली, जिससे नेपाल में लोकतंत्र का संकट पैदा हो गया। देखो, 2000 से पहले भी यहाँ पे आंदोलन हुए थे राजा को हटाने के लिए, राजा ने कुछ बातें मानी थी, पर 2002 में राजा ने क्या किया, दोबारा से अपना शासन स्थापित कर लिया, और जिससे नेपाल में क्या हो गया, लोकतंत्र को खतरा पैदा हो गया। अब इससे क्या होगा, लोग विरोध करेंगे। हमने पूरी स्टोरी बना रखी है इसके ऊपर, नेपाल के ऊपर, उन वीडियोस को आप ज़रूर देख लें अगर आपने नहीं देखी है तो। तो ऐसा ही हुआ जब राजा ज्ञानेंद्र ने क्या किया, अपनी सभा को भंग कर दिया और नेपाल में अपना राज स्थापित करना चाहा, तो इसके विरोध में नेपाल में व्यापक आंदोलन हुए, यानी बहुत बड़े लेवल पे क्या हुए, आंदोलन हुए।
राजा ज्ञानेंद्र ने फरवरी 2005 में देश में आपातकाल की घोषणा कर दी। देश में क्या लगा दी? इमरजेंसी लगा दी 2005 में। जब आंदोलन हुए बड़े लेवल पे तो राजा ने क्या करा? इमरजेंसी लगा दी। लोगों की स्वतंत्रता को समाप्त करके नेताओं को नज़रबंद कर दिया गया। लोगों की आज़ादी छीन ली गई। जो जो आंदोलन कर रहे थे उन सभी को जेलों में डाल दिया गया, उनको उठा लिया गया। इसके विरोध में राजनीतिक दलों ने अपना आंदोलन और तेज कर दिया। तो इसके विरोध में और भी जो राजनीतिक पार्टियां थी उन्होंने अपना आंदोलन बहुत तेज कर दिया, यानी बहुत बड़े प्रदर्शन उन्होंने शुरू कर दिए। अप्रैल 2006 में सात राजनीतिक दलों ने यानी कि सात पार्टियों ने मिलकर 19 दिनों तक नेपाल नरेश यानी नेपाल के राजा के विरुद्ध जोरदार आंदोलन चलाया। डेट याद रख लो आप, 2006 की बात है, अप्रैल का महीना है। तो अप्रैल 2006 में नेपाल में राजा के खिलाफ बहुत बड़ा आंदोलन हो गया, जिसमें कि 21 लोग मारे गए तथा 5000 लोग घायल हो गए। तो 21 लोगों की डेथ हो गई और 5000 लोग इसमें मर भी गए, क्योंकि जो वहाँ पे राजा की वो थी आर्मी, उसने क्या किया, इन लोगों पर अत्याचार किए। धीरे धीरे नेपाल नरेश पर बाहरी दबाव पड़ना शुरू हो गया। अब भारत जैसे देश और भी वर्ल्ड के बड़े बड़े देश अब क्या वहाँ के लोगों के लिए लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, उन्होंने उन लोगों को सपोर्ट किया। इससे क्या हो गया, नेपाल का जो राजा था उस पर प्रेशर पड़ना शुरू हो गया। तो इंटरनेशनल दबाव यानी कि बाहरी दबाव उस पर पड़ना शुरू हो गया और अंततः अप्रैल 2006 में नेपाल नरेश को आपातकाल की घोषणा वापस लेनी पड़ी। तो बड़े बड़े देशों के प्रभाव की वजह से, बाहरी दबाव की वजह से उसने इमरजेंसी को हटाया और संसद को दोबारा से उसने बहाल किया और गिरिजा प्रसाद कोइराला को देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। गिरिजा प्रसाद कोइराला, ये नाम याद कर लो आप, कौन बने देश के प्रधानमंत्री? गिरिजा प्रसाद कोइराला। ठीक है, राजा ज्ञानेंद्र को हटा दिया गया। किसका राज हुआ अब? गिरिजा प्रसाद कोइराला। एक लोकतांत्रिक तरीके से सरकार बनी और प्रधानमंत्री चुने गए गिरिजा प्रसाद कोइराला। पहले राजा कौन थे? राजा ज्ञानेंद्र। डेट आपको याद रखनी है 2002 में उसने भंग किया था राजा ज्ञानेंद्र ने। फिर आपको डेट याद रखनी है अप्रैल 2006, जिसमें कि बहुत बड़ा आंदोलन हुआ और गिरिजा प्रसाद कोइराला को देश का प्रधानमंत्री बनाया गया। ये आपने मनीषा कोइराला का नाम सुना हो अगर, तो वो एक बॉलीवुड की एक्ट्रेस हैं, तो उनके ही फैमिली है जो गिरिजा प्रसाद कोइराला वाली फैमिली है, उसी फैमिली से बिलोंग करती हैं वो मनीषा कोइराला। ठीक है, तो गिरिजा प्रसाद कोइराला नेपाल के क्या बने? प्रधानमंत्री बने। तो नेपाल के सात राजनीतिक दलों ने मिलकर नए संविधान की रचना की, अपना संविधान बनाया उन्होंने। 28 मई 2008 को पिछले 240 वर्षों से चले आ रहे राजतंत्र को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया, यानी जो राजा का शासन था उसको ख़त्म कर दिया गया 2008 में। बिल्कुल 15 अगस्त 2008 को संविधान सभा में प्रधानमंत्री के निर्वाचन के लिए चुनाव हुआ। अब क्या हुआ, 2008 में दोबारा से चुनाव हुए।
इस चुनाव में सीपीएन के नेता पुष्प कमल दहल प्रचंड प्रधानमंत्री चुने गए। यानी कि अब इलेक्शन हुए दोबारा से और नए नेता कौन बने हैं? पुष्प कमल दहल प्रचंड। ठीक है, प्रचंड राजशाही समाप्त होने के पश्चात नेपाल के प्रधानमंत्री बने। तो प्रचंड क्या बने वहाँ पे? अब वहाँ के पीएम बने। परंतु मई 2009 में प्रचंड ने प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र दे दिया तथा सीपीएनयूएमएल के नेतृत्व में 22 दलों ने मिलकर सरकार बनाई तथा माधव कुमार, अब आगे कौन बना है? माधव कुमार नेपाल का प्रधानमंत्री बना। परंतु माओवादियों के विरोध के कारण माधव कुमार नेपाल को जून 2010 में अपने त्यागपत्र से इस्तीफा देना पड़ा। देखो पहले कौन बने हैं? गिरजा प्रसाद कोइराला, उसके बाद बने प्रचंड, प्रचंड के बाद कौन बने? माधव कुमार। अब माधव कुमार को भी क्या हुआ? इस्तीफा देना पड़ा। ठीक है, और दोबारा से नेपाल में चुनाव हुए। इस चुनाव के में प्राप्त परिणामों के आधार पर नेपाली कांग्रेस के नेता सुशील कोइराला प्रधानमंत्री बने। तो उसी कोइराला की फैमिली के आगे अब दोबारा सुशील कोइराला प्रधानमंत्री बने वहाँ पे। 20 सितंबर 2015 को नेपाल में नया संविधान लागू कर दिया गया। 11 अक्टूबर 2015 को केपी शर्मा ओली नेपाल के प्रधानमंत्री बने। इतने सारे आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप ये यहाँ तक याद रख लो सिर्फ कि जो ये सुशील कोइराला है ये प्रधानमंत्री बने। उसके बाद आप ये दो तीन नाम बेशक याद मत करो, ठीक है। उसके बाद आप सीधा यहाँ पे आ जाओ कि 28 अक्टूबर 2015 को विद्या देवी भंडारी नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई। तो वहाँ पे विद्या देवी भंडारी क्या बनी? राष्ट्रपति बनी। अगस्त 2016 में केपी शर्मा ओली के स्थान पर पुष्प कमल दहल प्रचंड को फिर प्रचंड आ गए और प्रचंड क्या बने? प्रधानमंत्री बने। तो नेपाल में लागू हुए नए संविधान से नेपाल के तराई क्षेत्र में रहने वाली मधेसी समुदाय के लोग खुश नहीं थे। तो जो ये इलेक्शन हुए थे और नया संविधान लागू हुआ था, इससे वो लोग नाराज़ हैं आज भी, वो नहीं चाहते, उनके हिसाब से संविधान नहीं बनाया गया। मधेसी जाति के जो लोग हैं वो नहीं चाहते कि ये संविधान लागू हो, ठीक है। इसीलिए उन्होंने अपनी नाराज़गी व्यक्त की तथा वर्तमान समय में नेपाल में जो लोकतांत्रिक व्यवस्था बहाल हुई है उसे लंबे समय तक बनाए रखने की आवश्यकता है। यानी वहाँ पे अब भी जो सरकार है उसके खिलाफ लोग हैं कुछ लोग, तो इसीलिए वहाँ की सरकार को वहाँ पे डेमोक्रेसी बनाए रखनी है और ये उनके लिए एक चैलेंज है, ठीक है। और वहाँ पे अभी क्या है, लोकतांत्रिक सरकारें ही हैं। तो आपको शुरू के नेता के नाम याद रखने हैं, आप याद रख लो इसमें सुशील कोइराला बने हैं वहाँ तक नाम, ठीक है। उसके बाद आप जो है ये बता दो कि जो राष्ट्रपति बनी है पहली वो बनी है देवी भंडारी, ठीक है। उसके बाद प्रचंड बने हैं, ठीक है। उसके बाद ये लाइन लिख देना आप कि वहाँ पे एक मधेसी समुदाय के लोग खुश नहीं हैं, उन्होंने अपनी नाराज़गी भी व्यक्त की है। तो इसीलिए जो लोकतंत्र है उसको बनाए रखना वहाँ की सरकार की जिम्मेदारी है और अच्छे से वो जिम्मेदारी सरकार निभा भी रही है। तो इस तरीके से नेपाल में लोकतंत्र स्थापित हुआ। दो तीन नाम तो बिल्कुल आपको टिप्स पे याद होने चाहिए। राजा ज्ञानेंद्र का, जिसने कि क्या किया था, इमरजेंसी लगा दी थी, लोकतंत्र को भंग किया था, लोकतंत्र को खराब किया था। उसके बाद कौन बने थे? गिरजा प्रसाद कोइराला का नाम है, बिल्कुल रट लो कि वो वहाँ पे क्या बने, प्रधानमंत्री बने। ठीक है, तो ये था नेपाल में लोकतंत्र कैसे स्थापित हुआ। इसकी पूरी स्पेशल वीडियो मैंने बना रखी है, वो वीडियो आप अच्छे से देख लेना।